जय श्री राम दोस्तों, आज मैं आपको उस स्थान के दर्शन कराने आया हूँ जिस स्थान पर सीता माता का जन्म हुआ था। दोस्तों, मैं आपको बता दूं, इसी स्थान पर राजा जनक अपने हल से खेतों को जोत रहे थे और खेत जोतते टाइम उनके हल के नीचे एक मटका दिखाई दिया, जिस मटके से सीता माता का प्राकट्य हुआ था। दोस्तों, मैं आपको उस दृश्य को दिखाऊंगा जिस दृश्य को देखकर आपका मन गदगद हो जाएगा। मैं आपसे निवेदन यही करूँगा कि कमेंट बॉक्स में जय श्री राम लिखिएगा और अपने इष्ट मित्रों तक इस वीडियो को पहुँचाइए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा भक्त दर्शन का लाभ उठा सकें। दोस्तों, मैं आपको उस स्थान के दर्शन कराने आया हूँ जिस स्थान पर सीता माता का जन्म हुआ था। आज आप बड़े भाग्यशाली हैं जो घर बैठे उस स्थान के दर्शन करेंगे जहां सीता माता का जन्म हुआ था। दोस्तों, मैं आपको उस दृश्य को दिखा रहा हूं। देखिए दोस्तों, इसी तरीके से राजा जनक अपने हल से खेतों को जोत रहे थे और सीता माता को यह दिखाई दिए। देखिए दोस्तों, इसी तरीके से दर्शाया गया है। यहाँ पर मैं आपको अब उस दर्श उस स्थान के दर्शन कराने जा रहा हूँ जिस स्थान से माता जानकी का प्राकट्य हुआ था, जिस स्थान पर राजा जनक हल जोत रहे थे। दोस्तों, आज मैं आपको सीतामढ़ी बिहार लेकर आया हूं। दोस्तों, आपसे निवेदन यह है कि वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिएगा। धर्मो रक्षति रक्षता, मैं बार बार कहता हूं, अगर तुम धर्म की रक्षा करोगे तो धर्म तुम्हारी रक्षा करेगा। दोस्तों, वीडियो देखने से कोई फायदा नहीं, जब तक आप और लोगों तक दर्शन नहीं पहुंचाओगे तो उसका फल आपको जरूर मिलेगा। दोस्तों, मैं आपको बता दूं, यह जो कुंड देख रहे हैं यह सीता कुंड बताया जाता है। इसी कुंड, अब यह कुंड बन गया है। पहले इसी स्थान पर राजा जनक को सीता माता दिखाई दी थी, उनका प्राकट्य इसी स्थान पर हुआ था। इसी स्थान पर हल चला रहे थे राजा जनक। मैं आपको दिखा दूं दोस्तों, अब मैं आपको उनके दर्शन कराने जा रहा हूं, उनके मंदिर के दर्शन कराने जा रहा हूं, जो कि साढ़े पाँच हजार साल क्या लाखों साल पुराना मंदिर है। यहाँ पर मैं आपको बता दूं, वह शिवलिंग भी आपको दिखाऊंगा जो राजा जनक ने लाखों साल पहले पधराया था। दोस्तों, मैं हम मंदिर के अंदर जा रहा हूँ। निवेदन है जय श्री राम हर हर महादेव लिखें, क्योंकि आप आप उस स्थान के दर्शन कर रहे हैं जो त्रेता युग से विराजमान है। मैं आपको बता दूं, लाखों साल हो चुके हैं त्रेता युग को। अभी मंदिर पट बंद है, मैं आपको दर्शन कराऊंगा पहले, पर उससे पहले मैं आपको उस शिवलिंग के दर्शन करा दूं जिस शिवलिंग को राजा जनक ने पधराया था। सोचिए दोस्तों, लाखों साल पुराने शिवलिंग के आप दर्शन कर रहे हैं घर बैठे। आपका इतना फर्ज तो बनता है, सावन का महीना चल रहा है, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। यह सीतामढ़ी बिहार में पड़ता है, मैं आपको दर्शन कराए। अब मैं आपको हनुमान जी के दर्शन करा देता हूँ। देखिए दोस्तों, यहाँ पर हनुमान जी विराजमान की साक्षात छवि विराजमान है। देखिए दोस्तों, अद्भुत दृश्य दृश्य मैं आपको दिखा रहा हूँ। चारों युग प्रताप तुम्हारा है प्रसिद्ध जगत उजियारा। दोस्तों, चारों युगों में इनका प्रताप है। अब मैं आपको सीता माता के जन्मस्थली के दर्शन करा देता हूँ, जहाँ पर सीता माता का दृश्य दर्शाया गया है। सीता माता के साक्षात दर्शन है। यहाँ पर लाखों भक्त आते हैं अपनी मनोकामना को लेने के लिए। दोस्तों, मैं आपको दर्शन करा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, मंदिर के पट खुल चुके हैं। कैमरा अलाउ नहीं था, पर हमने पंडित जी से परमिशन ले ली, उन्होंने कहा आप दर्शन करा सकते हैं। दोस्तों, मैं आपको दर्शन करा रहा हूँ। यहाँ पर सीता माता जी के, राम जी के, लक्ष्मण जी के दर्शन है। देखिए दोस्तों, भरत जी के हैं। ये देखिए दोस्तों, मैं आपको दर्शन करा रहा हूँ। अगर आप दर्शन कर रहे हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाइए, क्योंकि दोस्तों ऐसे दर्शन बड़े दुर्लभ होते हैं। मैं आपसे विदा चाहूँगा। जय श्री राम, जय सीता मैया।